कईसे हैं आप सब लोग I hope आप लोग ठीक होंगे मुझे कई बार ऐसी कमेंट आये थे कि दी आप मैं ऐसी रेमेडी बताएं जिससे कि हमारे बाल बहुथ ते definition हों लबहुने हों हमारे बाल मश्डूथ हों हमारे जो पतले बाल हैं वह भी मोटे हूँ तो फ्रेंडस आज मैं आपके लिए कुछ ऐसी ही रेमेडी लेकर आई हूँ इसके इस्तमाल से आप कम समय में अपने बालों को लंबा बना सकते हैं अगर आपके बाल बहुत ज्यादा पतले हैं तो आप उन्हें घना भी बना सकते हैं साथी साथ आपका अगर हैर फॉल की समस्य है बाल काला घना मजबूत और रेशमी बना सकते हैं इस रेमेडी को आप वीक में दो बार भी लगा सकते हैं और एक बार भी लगा सकते हैं लेकिन आपको वीक में एक बार जरूर लगानी है अगर आपके पास टाइम है तो वीक में दो बार भी लगा सकते हैं जैसा टाइम हूँ कि आप उस हटाब से सकते हैं ऊपर इस रेमेडी को बनाना बहुत ज्यादा असान है भी जाधा खर्चा नहीं है कि एगर आप वीडियो थोड़ा सभी अच्छा लगता है तो एक लाइक जरूर करेंekzug करेंeg Trinity çek और अपने Спस्कe वी डीओ को आप बीच पें बिलकुल मत चोड़ें वीडियो को आप पूटा देखेंटे यह तभी आपको पूरी जानकारी मिलती ह। इस के बनाने लिए गे faut आप बनाना या फिर सीड जल का जरूर से जरूर ही इसक्hi नहें लिए है क्योंकि अग हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है था फिर एंग ऐसे पोशक तत्वह को जो हमारे बालों को मजबूद बनाते हैं एग में होता है प्रोटिण इसे साथ हमारे बालों को प्रोटीन की भी ज़रुत होती है तो प्रोटून देने के लिए यह बहुत अच्छ है कि आप एग लगाएं आप कुछ है तो एग को खाली भी ही लगा सकते हैं यह फिर मिंक्स करें अगर हम एक काली एसी ही लगाते हैं तो बहुत ज़ाधा श्मैल आती है और यकष्य तो अप यहर वाश काल, हम बीधिक है एक लूचेAF को उसमेल ठोड़ी तो श्मैल तो नहीं यहिसे है यह तक के आज़ आएगी अगा और अगल, पर्याल, को प्यूंच बाल में रोल जाओ आप में जोजोबा के लिए बहुत अच्छा होता है लेकिन अगर आपके पास तो मैं एक दूसरा तील इसे और यह बहुत अच्छा होता है अपर एक चम्मस्ट को एड़ कर रहे हूं अब इसके बाद हम इसमें दूसरा जो है एड़ करेंगे वह है ऑलिव ओलिव ओल ज्यादतर होता ही है घर में तो आप इसलिए इसका इस्तिमाल कर सकते हैं यह आपके बालो का ज्याद़ रोखता है साती साथ अगर आपके बाल पहुत ज़ादा पतले हो गये है किसी भी कारण से तो आप इस तेल कभी इस्तामाल बना सकते हैं बालो की हेर ग्रोथ के लिए भी बहुत अच्छा होता है तो यह तोनों टेल उसमें अट कर ली है अब मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ अब मैं इसमेल करूंगे जिससे की जो इसकी इसमेल है वो कम हो जाए और बालों में से इसमेल ना आए तो उसके लिए आप या तो इसमें लेमन एड़ कर सकते हैं लेकिन लेमन जादा तो लोग एड़ नहीं करते हैं उनके दिमाग में यह चीज रहता है कि लेमन से हमारे बाल सफेद होते हैं लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता ह लेमन का रस लगाने से बाल बिल्कुल भी सफेद नहीं होते हैं पता नहीं कहां से दिमाग में बात बैठ गई है कि लेमन से बाल सफेद होते हैं इसमेल ना है तो इसके लिए में इसमें एड़ कर रही हूं एड़ कर रही हूं रोजमेरी का क्योंकि हेर ग्रोथ के लिए अधिक्न नहीं ब्हूंस आप गए आपना जो आपने कलिए को स्मयल एकक क्या म jetzt लिफ्त क्या मैं करता है उजर्चे से मिक्स को जह बहुता है इसलिब अधिक्स करके लिए अँड्रेच को शीजे अपने यह एंड्रेक्शा नहीं आपाता है तो आप अच्छे से इसको मिक्स कर लीजे जिस तरीके से मैं कर रही हूं इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी अप्लिकेशन करके आप वीडियो को पूरा देखा करिए फिर आप मुझसे कमेंट में पूछते हैं कि हम इसको रख सकते हैं या फिर कितने दिन लगा कब तक रिजल्ट मिलेगा फ्रेंट्स रिजल्ट की बात है तो कुछ लोगों को जल्दी मिल जाएगा लेकिन कुछ लोगों को लेट मिलता है रिपेंट करता है कि आपके स्कैल्प कैसे हैं आपके बाल कैसे हैं अब इसकी अप्लिकेशन देख लेते हैं फ्रेंट्स मैंने कि प्रण को में कर लिया है और उसके बाद ही मैं अपने पॉरे स्कैल्प में अप्लाइकरना अगर आपको लगता है कि आपके पूरे स्कैलप में लग चुका है तब ही आप अपने बालों कि लंट में लगां लेकिन आपको पहले इस्कैल्प में अछज भी तो आप इस तरीके से अपने पूरे स्कैल्प में लगा लीजिए तो अगर आप खाली एक भी लगाते है तो आप 15 प्रभादीर में difference देख सकते हैं अपने बालों में लेकिन अगर आप अपने बालों को कम समय में लंबा करना चाहते हैं घना करना चाहते हैं तो सिर्फ वीडियो को देखने से नहीं होता है कुछ रेमेडियों को अपलाई करना पड़ता है तभी आपको लंबे खुबसूरत बाल मिलेंगे अगर आप यह सोचें कि एक रेमेडी हमने देख ली है अब उसको हम एक बाल लगा लेते हैं और हमारे बाल लंबे हो जाएंगे त आप कोई भी एर पैक लगा सकते हैं अपने बालों के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप एग का लगाए आप एग लगाए बनाना लगाए ये फ्लैक्सीड लगाए मेथी दाना लगाए बहुत सारे ऐसे पैक हैं जो कि आपकी बालों को लंबा घना बनाते हैं मैंने पूरे तो आपको जादा बिल्कुल नहीं रखा आप 30-45 मिनटी अपने सेर में रखें और जब आपके बालों में एक तो कमाल की चमक आने वाली है आपके बाल बहुत ही सुल्जे हुए नचर आएंगे आपको बहुत ही अच्छा फील होगा तो आप इस रेमेडी का जरूर इस्तमाल करें और आप इस रेमेडी को वीक में एक बार या फिर दो बार अपलाई कर सकते हैं और इस रेमेडी अगर आप ये यूज़ करते हैं तो आप प्लीज मुझे फीडबेक दीजे कि इस रेमेडी से आपको कितना फर्क पड़ा है आपके बालों पर और इस वीडियो से रिले कर दो